नमस्कार दोस्तो आपका बहुत बछी श्वागत है। आपके अपने चैनल सक्सेश प्लेस्कंड कोई सारी क्लूर मिलेनियर को जानेंगे और इस दे। दोस्तों चाट पर हम इस पहले डिसकस करेंगे फिर इसके chod 91 में अच्छी तरह से सीख लेते हैं अच्छे फ़र्णा में इन्वेस्ट करना है सबसे पहले इसका रिटॉर्ण देख लिए यहां पाद करेंगे तो यहां पर वान लाग 24,000 परसेंट का रिटॉर्ण जब आप लॉंग टाइम के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पर आपका जो है कंपाउंडिंग का बेनिफिट होता है कंपाउंडिंग क्या होता है जैसे आपका रिटॉर्ण 100% का दिया अगले साल जो उस हंड़ेट परसेंट के ऊफर आपको रिटॉर्ण मिलेगा थीए होता है कंपाउंडिंग का बेनिफिट तो जो कि आपको स्टॉक मार्केट में मिलता है यहां पर देखेंगा इस कंपनी stock split किया है best value 10 से best value 1 में stock split करने से क्या होता है stock को तोड़ा जाता है छोटी छोटे price में ताकि हम और आप जैसे जो छोटे retail investor है वो जादा इसमें invest करें क्योंकि आप तो ये 700 का था तो लोग डरते थे इसको buy करने से आप आप easily buy करेंगे तो benefit क्या होगा जो पहले से इसमें invested है उनके पास एक share के बदले 10 share हो गया अब आप छोटे price देख करके इसमें काफी जादा buying करेंगे मतलब इस stock का जो demand है वो बर जाएगा demand जब बर जाएगा तो जैसे demand बरहा तो उसका price क्या होता है उपर जाता है इसका price लगातार उपर जाना सुरू होगा जब price इसका उपर जाएगा तो जिसके पास एक share के बदले 10 share है आप तो एक share buy करते हैं तो आपका तो एक रुपया का benefit होगा लेकिन उसके पास 10 share है आप उसको जो है 10 रुपय का benefit होगा यहां पर अगर हम बात करें ऐक मुल्टी बाइगर रिटर्न दिया है तो इसके चार्ट में आप जब देखेंगे तो यहां पर आपको दिखाएगा मातर 7 पैसा का यह stock लेकिन यह split value है यह share bonus और stock split के कारण यह stock का price टूटते टूटते इतना कम हो गया बास्तिविक price इसका जो है काफी ज़्यादा था बास्तिविक price यह नहीं है तो इसलिए आपको यह ध्यान रखना है यहां से company जो return दिया इतना बड़ा तो उसके पीछे है long years 15 years ही आपको invest करके उसमें invested रहना परेगा तब आपको compounding का benefit मिलेगा दो इसके fundamentals को जान लेते हैं company का fundamentals कैसा है क्योंकि fundamentals जब तक अच्छा नहीं होगा तो आपको इतना बहतरी डिटर्ण केसी भी company में नहीं मिलेगा long term में company का fundamentals बिलकुल solid होनी चाहिए बहुत ही strong होनी चाहिए तो जोस्तो इस company का market capitalization है 992 crore है तो 992 crore है तो अभी भी ये छोटी company है अभी भी मात small cap में भी छोटी company में से है तो आप समझ सकने है ये जो है 10 साल पहले 15 साल पहले ये company का जो market capitalization होगा वो मात 50 crore 100 crore मात इतना ही होगा तब जाकर कि इस company ने इतना बड़ा return दिया है तो मतलब एक micro cap company अब जो है एक छोटी धीरे-धीरे एक small cap company बनने अभी भी ये अच्छा small cap का जो value होना चाहिए 3000-4000 crore market capitalization होना चाहिए बहुत ही छूटी company है अभी भी 1000 crore से भी छोटा है market capitalization अगर current price की बात करें 78 rupees 40 पैसा है अगर high low की बात करें तो 95 rupees देखते हैं ये ए 22 week low मतलब जो गिरावर था pandemic में उसमें आपको मातर 25 rupees में ये stock अराम से मिल जाता और इसका dividend कुछ भी पेहने करती कांपनी मतलब पूरी तरह से growth पर focus करती है return on capital प्लाइट देखेगा मातर 6% का equity return मातर 6% का base value एक पहले base value 10 था promoters holding 68% है कोई भी share place नहीं है promoters का अगर बात करें यहाँ पर profit का 20 crore का loss है इस साल में क्योंकि पेहने result काफी प्रभावित हुआ है लेकिन इससे पहले company का profit था काफी अच्छा था आपको हम दिखाएंगे पूरी तरह से जो profit और loss का record है पिछले साल का लेकिन थोरा से जो negative ब कपनी पास 796 crore का जो की enough नहीं है इस debt को मतर पे करने के लिए वहीं पर कपनी का investment भी कुछ नहीं है मातर 7 crore का है investment तो कपनी के debt to equity ratio यह भी 2.97 है तो अच्छा कासा मतर कपनी को पर debt है तो आप देख सकने है company का fundamentals तो काफी अच्छा लेकिन इधर का fundamentals पे थोरा सा temporary जो effect पड कर रहा है company का जो profit है वो negative में है तो यह दो effect है company के उपर अगर company के business की बात करें यह जो company है वो S.V.P. Global Ventures and Limited है company का नाम और यहां पर अगर बात करें company के business का तो यह देखते है यह earn बनाती है जो आप कपड़े के slime में यूज करते हैं और अलग लग चीज़ों हम यूज करते हैं यहां पर कि our mission is to expand and continually improve utilizing quality practice to manufacturing cotton yard बनाने के काम करती है company तो दोस्तों यह काफी बहतरीन company में से एक है cotton yard बनाने वाली company है इसी तरह जो company का business improve होने वाला है जो company अपने business पूरी तरह से focus है और उसे expand करना चाहती है उसे ज्यादा ज्यादा ग्रो करना चाहती है तो वो ऐसे ही company में आपको invest करनी है तो उमीद करती है यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा कि किस तरह की company आपको जो है एक multi bagger return देती है जो company पूरी तरह से focus होती है और अच्छा खासा उसे profit generate करती है अपने business से वही company आपको एक multi bagger return दे सकती है stock market में तो यह था इस वीडियो का मकसद क आपको किस तरह की company चुनना है वो किसी भी segments हो सतका है आप ही जो है technology हो गया जैसे IT service के company manufacturing sector की company यह company आने वाले समय में एक multi bagger return आपको दे सकती है तो इस तरह की company आपको चुनना है इन sector से company को चुनना है तो वीडियो को like और share जरूर किजिएगा अगर वीडियो पसंद आया और चैनल को subscribe करेंगा अगर चैनल पर पहली बार आए हैं आपनी stock market में अपना trading और debit account ओपे नहीं किया है तो आप जिरूधा के साथ open करते है एंजल प्रोकिंग के साथ करते हैं अगर आपको trading करना है तो एंजल ब्रोकिंग सबसे बहतरी प्लेटपाम है काफी अच्छा margin द लेवरिम लेते हैं आपको कोई फी ब्रोक्रिस पे नहीं करना पड़ता है और इंटाडे में सिर्फ 20 रुपेज पर ट्रेड आपको चार्ज लगेगा